स्वयम देवर्शी नारत जी ने मुझे कहा कि ये मर्कट तेरे पतन का कारण बनेगा मेरे होते हुए आपका पतन? कभी नहीं वाली जितना दुष्ट और धूर्थ है सुग्रीव उतना ही निश्चल और सरल कितनी सरलता से वो घमंडी वाली के जूट में आ गया सरल व्यक्ति जैसा स्वयम है वैसा ही संसार को देखता है जैसे सुग्रीव का हृदे सरल है इसी कारण वो मेरा मित्र है जिसके हृदे में छल और कपट हो वो मुझे पा ही नहीं सकता है कपट करने वाला सोचता है कि वो सबको मूर्क बनाकर अपना स्वार्त सिद्ध कर रहा है किन्तु अंत में वो अपनी ही हानी कर बैठता है जैसे देखो आज वानर राज सुग्रीव की तेवता तक प्रशंसा करते हैं जबकि वाली अपने कर्मों के कारण हर लोक में निंदा का पात्र है भाया में गिर गया और आप फस रहे हैं क्यूंके मैं भी तुमसे पूर्व इसी तरह गिर चुका हूँ ठीक वहीं से कौन है वहाँ? कौन है? कहा गय? ये शब तो यहां से आ रहे थे कहा गय? कहा हूँ झाल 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 आपको भी भूख लग रही क्या भईया? आपने मेरे प्रश्ण का उत्तर नहीं दिया विया? कहां डूण डूण डूण? भईया हमने प्राया पुरा राजभवन डूण लिया किन्तो वो शांत औ सुंदर सिशु अब तक नहीं दिखाए दिया शांत सुंदर मरकट बोलो मरकट चत्रू है वो हमारा मुझे शमा करें भईया मैं भूल गया था अब मैं सदा स्मरन रखूंगा मरकट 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 मरक शब मार थाजब मरकट मरकट म प्रणाम वानर राज आईए आम अत्या कल्यों राज के सश्टी संस्कारण की सारी व्यवस्ता हो गई जी वानर राज आप से कुछ परामर्ष करना था किस विशे में दसमें दिन के नामकरण और संसकार के लिए अतिति की सूची के विशे में सुर्प्रथम लिवराज के नाना वानर राज कुंचर वानर राज मैंने तो उनका नाम सर्व प्रथम लिख लिया था अयोध्या नरेश महाराज दश्रत से आरंब करके अंग उतकल कंबोज कहकई काशी मिजला सुर्पी चेडिया राज साथ सुर्पी मेटर राज को निमांटर राज को निमांटर राज रिशी पनग, रिशी मगद और रिशी अगस्त को तो आना ही होगा साथ ही दंड ककानन, मतंगा रण तथा नेमी शारण में तपस्या कर रहे सभी रिश्यों को संदेश दीजिए कि उवराज को अशिरवाद देने अवश्य पधार है और हमारे सीमा बरती किशिकिंदा के राजा रिक्षिराज और और उनके पुत्र वाली और सुक्रीण नाम करण के साथ कल के शष्टी संसकार में भी उन दोनों को आमन्त रिद कीजिए प्रणाम महाराज महाराज रिशी शवानी के सिश्य आपसे मिलने की अनुवती चाहते है आने दो जी महाराज प्रणाम महाराज प्रणाम तपस्वी हम दंड कारणे से आपको कुछ सौपने आएं आने आपको कुछ सौपने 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 ये अश्ट दातु से निर्मित एक सिद्ध गदा है महराज हमारे गुरू के गुरू ने ये गदा तपस्य करके स्वयम दिव्व शक्तियों से प्राप्त की थी महराज किस प्रियोजन से और एक तपस्वी का गदा से क्या कारिय सुरक्षा में जी वे अपने गुरू के आज्यान उसार इस गदा के अधिकारी के जन्म लेने की प्रतिक्षा कर रहे थी किन्तु दो सप्ताह पूर्व उन्होंने भी दे त्याग दे अपने दिहान की पूर्व उन्होंने कहा था कि यदि ये गदा आश्रम में रही तो किसी राक्षशी शक्ति में पढ़ जाने का संकट हो सकता है अता उनके आदेश पर ही हम ये सिद्ध गदा आपको सौपने आये हैं किन्तु मुझे ही क्यों? उन्होंने कहा था कि शम्व सादन नामक राक्षश के वद्ध के पश्चाद आप ही इस गदा के योग्य अधिकारी हैं अच्छा जो इसके वास्तविक अधिकारी हैं वो कौन है? मैंने भी उनसे यही प्रश्ण पूछा थे तो उन्होंने क्या उत्तर दिया? समय आने पर इस गदा का वास्तविक अधिकारी स्वयम आपसे ये गदा मांग लेगा महराज और आप ये गदा उसे सहर्श दे भी देंगे रिशिहु की बातें सदा समझ में नहीं आती किन्तु समय बीतने पर हर रहस खुल ही जाता है किन्तु इस गदा में क्या विशेश है? वानर राज ये अमोग गदा है अपने लक्ष पर चोट करने के पश्चाद वापस अपने स्वामी के हाथों में लौट आते है और दूसरी विशेश्टा इसकी यह है माराज कि इससे टकराने वाला चाहे वो कठोर से कठोर तत्व से ही क्यों ना बना इससे टकराकत खंड खंड हो जाता है और दोसरी विशेश्टा जाता है और दोसरी विशेश्टा जाता है और दोसरी विशेश्टा जाता है मुर्क अग्यानी अब मैंने क्या किया भईया मैं तो कब से यहां पे चुपचप खड़ा हूँ तुम नहीं ये तपस्वी ये तपस्वी इतना भी नहीं जानता कि इस गदा का योग्य अधिकारी कौन है कौन है भईया कौन है मैं महांतम और कौन वो तो आप हैं भईया ये गदा तो किश्किंधा में होनी चाहिए मेरे पास मुझ महांतम के हाथ में ये तो बहुत ही अध्वुत गदा है आपके गुरू के गुरू अवश्य ही कुशल योद्धा रहे होंगे मैं आपका धन्यवाद करता हूँ बताई इस गदा का मैं कैसे प्रतिदान करूँ नहीं माराज हमें कोई प्रतिदान नहीं चाहिए आप राक्षसी आक्रमन और आतंक से निर्दोश मनुश्यों वो प्राणियों की रक्षा जैसे करते आए वैसे ही करते हैं यही हमारे गुरू की इक्षा थी प्रैजा की रक्षा करना राजा का करतब भी होता है और रिश्यों को दान करना भी राजा का करतब भी है मंत्री जी इन युवा तपस्वियों को हमारी ओर से एक सहस्त्र स्वस्त गायें परदान करें अब आप लोग विश्राम करें और कुछ दिनों तक हमारे अतिती बन कर रहें आपकी जै हो राजन परम शक्तिशाली इश्वर आपकी भुजाओं में और बल दे आपके वन्ष को बढ़ाए और सदैव सुरक्षित रखे अरे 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 अभी नहीं बेता अन्य प्राशन के पश्चार अचो अरे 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 आपके वन्ष aट आरे अरे अरे रहे हो व traffic प्रिये एंजने, ये देखो, जानती हो, इसकी विशेश्टा क्या है? ये अमोग गदा लक्ष पर चोट मारकर सौमी के हाथों में सौयम वापस आ जाता है और उससे भी अधिक विशेश्टा है, ये कठोड से कठोड शस्त्र को एक ही टककर में खंड-खंड कर देता है ये सब किस ने किया प्रिये? न जाने किस ने किया? मेरे कक्ष से जाने के पूर्व तो ये सब से महा पेट पर पड़े हुए थे आपके जाने के पूर्व कोई कक्ष में आया था क्या? नहीं, कोई भी नहीं तिर्फ आपके ये पुत्र ही थे फिल तो हमारे पुत्रों तो कुल पांच दिन के हैं वो यहां तक कैसे पहुच पाएंगे? वो तो अभी खड़े भी नहीं हो सकते नहीं हो सकते हैं येदे कि